अकसर धाबों पे सेव भाजी तो हम ओडर करते ही हैं क्योंकि उसका टेस्ट इतना डिलीशिस होता है बिल्कुल सेम टू सेम धाबे वाली सेव भाजी मैंने घर पे बनाई है आप इसे घर में जरूर ट्राई करिएगा स्टेप बाई स्टेप एक भी इंग्रीडिन मिस मत करिएगा और फिर देखिए बिल्कुल घर पेटे धाबे वाला टेस्ट आपकी सेव भाजी का भी आ जाएगा सबसे पहले ऑईल दिया मैंने दो बड़े चमर्च एक पैन के अंदर और उसे तेज गरम होने दिया उसमें डाला मैंने एक चमर्च जीरा और जीरे को डालने के बाद हम करीब एक मिनिट रोस्ट कर लेंगे थोड़ा सा सुनेहरा कर लेंगे उसमें फ्रेश कुरियंडर लीफ डालके भी हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे इस तरीके से धनी का जो फ्लेवर होता है न ओयल में आ जाएगा दो प्यास को फाइनली चॉप करके हमें ब्राउन होने तक बूनना है आपके पास अगर अनियन पेस्ट है तो आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पे वन फोर्थ कप अनियन पेस्ट वन टी स्पून मैंने इसमें चीनी डाल दी है उससे जो प्यास होता है न बहुत जल्दी ब्राउन हो जाता है यह देखिए इस तरीके से आपको प्यास को एकदम जलाने की तरह ब्राउन करना है जब आपको लगे कि प्यास जलने लगा है उसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून जिंजर एकदम बारिक कटी हुई अदरक प्यास को कंटिनिसली चलाते जाएए रोस्ट करते जाएए दो टेबल स्पून गार्लिक हमने इसमें भर कर गार्लिक डाला है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है उसे भी प्यास के साथ सुनहरा कर लेंगे सबसे पहले प्यास को ब्राउन करेंगे अधरक डालेंगे और लेसुन डालेंगे अधरक लेसुन का पेस्ट नहीं डालना है नहीं तो वो पूरा पैन में आपका स्टिक हो जाएगा अब उसके बाद हमने दो टमाटर फाइनली चॉप करके डाले हैं इसके अंदर अगर आपके पास कुक टमाटर पेस्ट है तो आप वो हाफ कप इसमें इस्तमाल कर सकते हैं ये देखिए अच्छे से प्यास को टमाटर को बहुत अच्छे से पका लिजे कि जो टमाटर है न बिल्कुल गल जाना चाहिए इतना आपको पकाना है ग्यास का फ्लेम मैंने तेज ही रखा है आप देखिए किस तरीके से मैं इसके अंदर मसाले आट कर रही हूँ एक चमच मैंने डाला कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और वन फोट टी स्पून हल्दी बहुत तोड़ी सी हल्दी जाती है और एक चमच भर के मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची का डाल दिया जिसका तीखा पन बहुत कम होता है सिर्फ रंग अच्छा आता है साथ में एक चमच बटर अब यहाँ पे ध्यान दीजे कि इस सब्जी में मैं नमक बहुत कम डालूंगी क्योंकि मैं अमूल बटर का इस्तमाल कर रही हूँ जिसमें अल्री काफी नमक होता है तो अगर आप बटर में सब्जी बना रहे हैं नमक बिलकुल कम डालिए टेस्ट करकर डालिए नहीं तो नमक तेज हो जाएगा सब्जी में अब इसमें उबला हुआ तीन कप पानी एकदम तेज उबलता हुआ पानी इसमें डाल के हमें इसे पंदरा मिनिट कुक करना है साथी पेस्ट बना लेते हैं उसके लिए एक बड़ा टमाटर फाइनली चॉप लिया है अगर कुक टमाटो पेस्ट है तो आप यहाँ पे वन फॉर्थ कप कुक टमाटो पेस्ट इस्तमाल कर सकते हैं हाफ मैंने जावेत्री का फूल मेज का लिया है एक बड़ी इलाइची ली है ब्लाक काडमम दो छोटी इलाइची ली है ग्रीन काडमम और साथ में डाला छे मैंने ब्लाक पेपर काले मिर्ची के यह सबजी बहुत ही कम स्पाइसी बनेगी और दो टेबल स्पून मैंने इसमें भर के तिल के डाले हैं सेसमी सीट आपके बस जो भी वेराइटी का तिल हो आप इसमें तिल डाल दीजे एक टेबल स्पून भर के उबला हुआ तर्बूस का बीज मगज जिसे बोलते हैं जिसे मैं उबाल के फ्रिज में रख लेती हूँ फ्रीजर में वो मैंने इसमें डाला है और एक टेबल स्पून पॉपी सीट्स खसकस या पोसत दाना जिसे बोलते हैं वो मैंने डाला है आदी चमच चाट मसाला जिसकी रेसिपी मैं अल्री शेयर कर चुकी हूँ अपनी चैनल पे आप देख सकते हैं तोड़ा सा चाट मसाला आगे के लिए बचा लेंगे आदी चमच मैंने इसमें डाला गरम मसाला केवल आदी आदी चमच मसाले डालेंगे बाकी के मसाले हम ग्रेवी में लास्ट में इस्तबाल करेंगे ये देखिए आदा गरम मसाला मैंने बचा लिया हाफ टी स्पूर मैंने इसमें डाला किचिन किंग मसाला इसकी भी रेसिपी मैं अपने चैनल पे शेयर कर चुकियों आप देख सकते हैं और लेंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी आदी चमच मैंने डाला इसमें कोरियंडर पाउडर धनिय का पाउडर और आधा बचा लेंगे बाकी मसाले हम ग्रेवी में बाद में इस्तमाल करेंगे और आदी चमच मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का डाला है जिसका तीखापन बिल्कुल कम होता है और एक चमच नमक अब देखिए पूरी ग्रेवी में मैं नमक सिर्फ इसी टाइम पे डाल रही हूँ बाकी टाइम पे मैं नमक आड नहीं करूंगे यहाँ पे भी मैं नमक थोड़ा सा आड कर रही हूँ और एक टेबल स्पून जिंजर डाल दी है और साथ में वन फोट टीश्पून हल्दी है जो सेकंड टाइम मैं इस्तमाल कर रही हूँ ग्रेवी के पेस्ट बनाने में और यह ठंडा पानी मैंने लिया है मिक्सी के जार में करीब आदा कप जिससे मैं एकदम फाइन पेस्ट बना लूँगी जित्ते भी मसाल अब इस पेस्ट को हमने जो पानी उबलने के लिए रखा है 15 मिनट से उसके अंदर हम डाल देंगे यह देखिए जो पानी पन्दर मिनट हो चुका है रड्यूज भी हो गया है उबलती हूए मसाले को उसमें हमने यह ग्रेवी डाल दी है जो हमने त्यार कर यह पेस्ट बिल यकीन मानिये बिलकुल घर बैटे जो हाईवे के ढाबे का टेस्ट होता है वो आपकी सबजियों में भी आएगा इसे ढखके हमें कंटिनियसली चलाते भी जाना है ढखके भी पकाना है अगर आप ढखेंगे नहीं तो ये बहुत जादा चीटे उचलेंगे सबजी के और पूर कंटिनियसली चलाते चाहिए औयल चूटने तख और ढखके से लो फ्लेम पर हमने इसे पकाया है देखिये साथ से आठ मिनेट ये दस मिनिट समझ लीजे मैंने इससे पकाया है लो फ्लेम पर और बिलकुल रिलीज हुना शुरू होचुका है इस तरीके से जब सबजी आपको लगी की ओयल रिलीस कर दे हम उसमें डालेंगे वान टेबल स्पून बटर का अब बटर डालने के बाद इसमें डाली मैंने बहुत सारी फ्रेश क्रीम करीब तीन से चार बड़े चमच और साथ में डाला मैंने इसमें आधी चमच कुरियंडर पाउडर, वान फूट टी स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून किचिन किंग मसाला और डाला मैंने वान जो ग्रेवी है ना इतनी टेस्टी बनती है कि अगर आप इसे घर में नहीं बनाएंगे ना यकीन मानिए बहुत टेस्टी और अच्छी सबजी आप अपनी लाइफ की मिस कर देंगे उबलता हुआ पानी डालेंगे ग्रेवी की यहाँ पर मैं आपको पहले ही बता दू कंसिस्टेंसी आपको खुद अपने हिसाब से बैनेच करनी है क्योंकि सेव डालने के बाद सेव भी काफी सारा पानी अब्जॉब करती है इसलिए बहुत सारा पानी डालिए ग्रेवी के अ बलता हुआ पानी डालके दो मिनिट चला लीजे धनीय से और क्रीम से और कदुकस करे हुए पनीर से आप चाहें तो गार्निश कर सकते हैं और सबजी को गरम गरम सर्फ करें हरी मिर्ची फ्राइड हरी मिर्ची के साथ यह सबजी बहुत ही कम तिकी बनती है तीन से चार लच्छा पराठा नान सब के साथ यह सबसी बहुत टेस्टी लगती है तो अगर तीखा तेस करना हो तो इसमें आप हरी मिर्ची की कॉन्टिटी बढ़ा दीजिए और इस सबसी को घर में जरू ट्राइड के जिए और अपना एक्सपीरिंस मेरे साथ जरू शेयर करिए